Please subscribe our channel Quest India and press bell icon for all notification. नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर दलबीर सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. सबसे पहले एयरफोर्स को बहुत बहुत बधाई जिन्होंने 12 मिराज विमान के साथ Pakistan पर एयर स्ट्राइक की है। ये एक सर्जिकल स्ट्राइक है। हमारी तरफ से वायुसेना को बहुत बहुत इसमें बधाई। जैसा पुलवामा अटैक के बाद भारतीय राजनेता रिस्पॉन्स दिखा रहे थे कि हम Pakistan को जवाब देंगे और मुंह तोड़ जवाब देंगे, वो जवाब उन्होंने दे दिया है। हम भारत की जनता के साथ हैं, भारत की राजनीति के साथ हैं और एयरफोर्स के साथ में हम खड़े हैं। भारतीय वायुसेना ने जिस प्रकार का साहस का कार्य किया है उसके बारे में हम लोगों की राय भी ले लेते हैं कि उनका भारतीय सेना और भारतीय राजनेताओं के बारे में क्या कहना है। हम इनकी भी राय जान लेते हैं कि भारत ने जिस प्रकार से एयर स्ट्राइक में बहुत सारे लोगों को मार गिराया है और ऐसा अनुमान है कि 200 से 300 आतंकवादी पीओके के अंदर मार गिराए हैं, इनकी इस बारे में क्या राय है? क्या भारत की राजनेता के साथ, भारत के राजनेताओं के साथ या फिर एयरफोर्स के साथ ये खड़े हैं या नहीं, इनके बारे में बात करते हैं। सतबीर जी।
हाँ जी, बहुत अच्छा किया जाए अगर आपने ये काम किया है तो हम बहुत खुश हैं, आपके साथ हैं।
नहीं, ये तो कंफर्म है कि भारत ने हमला कर दिया है और 200 से 300 आतंकवादी यहाँ पे मार गिराए हैं। इसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे नरेंद्र मोदी को?
बहुत अच्छा किया, बिल्कुल सच्चा किया।
आप उनके साथ खड़े हैं, एयरफोर्स के साथ हैं?
बिल्कुल बिल्कुल खड़े हैं, एयरफोर्स के साथ खड़े हैं, खून तक दे सकते हैं।
आप आप इसके अलावा क्या संदेश देना चाहोगे एयरफोर्स को या फिर भारत के राजनेताओं को?
एयरफोर्स को एयरफोर्स को ये कहना चाहते हैं कि आज रात को फिर जाओ।
बहुत ही अच्छे भावनाओं को आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से भावनाएं हैं। ये कहते हैं कि दोबारा से फिर हमला करना चाहिए। हम बात करते हैं अंकित से, ये डीएल के स्टूडेंट हैं, इनकी क्या राय इस बारे में?
सर बहुत अच्छा किया, ऐसा काम करते रहना चाहिए ताकि आगे हमारे सैनिकों पे ऐसा हमला करने की उनकी हिम्मत ना हो।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। और जैसा आपने सुना है कि 1000 किलो का बम भी गिराया गया है, उसके बारे में आपको क्या कहना है?
सर ऐसे कंटिन्यूअस रखना चाहिए इनको ताकि आगे से इनकी बिल्कुल भी हिम्मत ना हो और हमारी जवानों का जो हौसला है वो ऐसे ही कायम रहे ताकि आगे से ये ऐसा काम ना कर सके जैसा कि पुलवामा में हुआ था।
भारतीय वायुसेना को आप क्या संदेश देना चाहेंगे इसके बारे में?
Congratulations to Indian air force sir, बहुत बढ़िया काम किया और कैरी ऑन।
बहुत ही बढ़िया। अंकित की राय आपने जानी कि वो कह रहे हैं कि इसके लिए बधाई के पात्र हैं हमारे वायुसेना के। एक बार फिर रुख करते हैं सतबीर जी का, उनके इस बारे में क्या राय है, ये एक संदेश देना चाहते हैं, उन्होंने दोबारा से रिक्वेस्ट की है। हम बात करते हैं सतबीर जी से।
हाँ जी, आप मैं फोर जहाज कंपनी फौज से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप बार बार ये करते रहो जो कि हमारे तरफ जो ये Pakistan गंदे कदम उठा रहा है, ये इनके कदम कट जाए। और आप अगर मैं बुजुर्ग हो रहा हूँ लेकिन हिम्मत इतनी रखता हूँ, आपके साथ भी चल के काम कर सकता हूँ। और मैं क्या कर सकता हूँ इससे आगे। हमारे जो राजनेता हैं बहुत अच्छे हैं, इनको बहुत अच्छा किया। मैं इनको बार बार प्रणाम करता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सतबीर जी। और ये किसान हैं और उनकी भी आपने राय जानी कि उनका किस प्रकार का जज्बा है।
नहीं, किसान की किसान की निशानी भी ले लो।
हम मिलते हैं हम मिस्टर हंसराज से, उनकी क्या राय है कि जिस प्रकार से एयर स्ट्राइक की है हमारी एयरफोर्स ने, उनके बारे में क्या संदेश है और उनकी क्या राय है जानते हैं।
ये मोदी साहब ने बहुत बड़ा अच्छा काम किया। ये देश की लोगों की भावनाओं के अनुकूल काम था और हमारे फौजी भाई, उनका परिवार, शहीद परिवार इससे बहुत खुश होंगे कि मोदी ने बदला ले लिया।
सर, आपके इसमें क्या राय है कि एक हज़ार किलो के बम भी गिराए गए हैं और बारह मिराज विमान Pakistan में एयर स्ट्राइक करके आए हैं,
तो इससे Pakistan का बहुत बड़ा जो पीओके है उसका एरिया बहुत तबाह हुआ और उससे काफ़ी पीछे चला गया Pakistan.
क्या आतंकवादियों को कोई मैसेज जाएगा?
आतंकवादियों को सख्त मैसेज आएगा कि आगे वो ऐसा काम नहीं करेंगे।
इस प्रकार का कदम उठाने से डरेंगे? बहुत बहुत धन्यवाद हंसराज जी।
इससे मोदी को इलेक्शन में भी बहुत फ़ायदा हुआ।
हंसराज जी की राय आपने जानी कि इससे हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी, अभी 2019 में ही इलेक्शन होने जा रहे हैं और उनका कहना है कि इससे भारतीय जनता पार्टी को इलेक्शन में भी फायदा होने वाला है। हम हैं यहाँ पर मिस्टर विजेंद्र ढोल के पास और इनसे पूछना चाहेंगे कि एयरफोर्स ने जिस प्रकार का हमला किया है Pakistan पर, एयर स्ट्राइक की है, उनके बारे में इनके क्या जवाब हैं?
सर, भारत से मेरे को यही आशा थी।
वेद सर, अब हम हैं वेद प्रकाश जी के साथ में। वेद सर, आपकी क्या राय है कि भारत ने जिस प्रकार का हमला किया एयरफोर्स के बारे में आपकी क्या राय है और भारतीय राजनेताओं को आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमारे देश के हालात दिनों दिन खराब हो रहे हैं और उस स्थिति के पीछे Pakistan का सीधा सीधा हाथ दिखाई दे रहा है और इसको मद्देनज़र ताकि कुछ भविष्य में ऐसी घटनाएँ ना हो सके और जो इंडियन एयरफोर्स ने काम किया है वो मुझे बिल्कुल वाजिब लगता है।
भारतीय राजनेताओं को आप क्या संदेश देना चाहोगे सर इसके बारे में?
देखिए, राजनीति एक अलग मुद्दा है, उन्हें संयम से काम लेना चाहिए। जहाँ तक हो सके बातचीत अगर पॉजिटिव रुख की तरफ जाती है तो करें, लेकिन किसी प्रकार का समझौता ना हो।
एक बात और बताइए सर कि ऐसी खबर मिल रही है कि एक एक हज़ार किलो के बम फेंके गए हैं जो हमारे बारह मिराज विमान गए थे, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, ये सैनिक कार्रवाई है, हम यहाँ फील्ड में बैठे हुए इस बात को ऑब्जर्व नहीं कर सकते क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन जो समाचार सुनने में आ रहे हैं उससे ये लगता है कि एक पुख्ता कार्य है और ये सकारात्मक रुख की तरफ है, एक हमें दिशा देगा और आगे भविष्य में ऐसी घटनाएँ, पुलवामा जैसी घटनाएँ शायद ना घटें।
एक लास्ट क्वेश्चन और सर है, हम भारतीय सेना के साथ हैं, वायुसेना के साथ खड़े हैं या नहीं, इसके बारे में और बताइए।
देखिए, हमारा देश, एक एक बच्चा, एक एक नागरिक सेना के ऊपर जितना गर्व है शायद किसी और पे नहीं हो सकता। हम यहाँ बैठे ज़रूर हैं, लेकिन हम तन मन धन से सेना के बिल्कुल साथ हैं। उनका हमेशा सकारात्मक रुख रहा है। अपने घरों में यदि हम सुरक्षित हैं तो सेनाओं की वजह से। मैं उनको एकदम सैल्यूट करता हूँ।
ये थे मिस्टर वेद प्रकाश जी और उन्होंने बताया कि वायुसेना के बारे में कि वायुसेना के साथ खड़े हैं, उनको जो भी कदम वो उठाते हुए उनके साथ हैं और भारतीय राजनेताओं का संदेश है कि इसमें राजनीति नहीं करनी चाहिए, जबकि मिलजुल के देश के साथ रहना चाहिए और इस पदक, इस प्रकार के कदम का स्वागत करते हैं। मैं अपनी तरफ से भारत का नागरिक होने के नाते मैं कहना चाहता हूं कि मैं एयरफोर्स के हर कदम के साथ हूं और जिस प्रकार का सर्जिकल स्ट्राइक भारतीय वायुसेना ने किया है हम उसके साथ हैं, तन मन धन से सभी प्रकार की सेवा करने के लिए तैयार हैं। ये थी हमारी राय जो भारत की वायुसेना ने एयर स्ट्राइक की है Pakistan के अंदर, जो पीओके यानी Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके अंदर जो स्ट्राइक की है। हमारे चैनल quest India को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।